मंजिल मिल ही जाएगी भटकते भटकते ही सही, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। तो मैं सुमित एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज मैं आपके सामने असिस्टेंट प्रोफेसर राजस्थान का पेपर लेके आया हूं। ये पेपर 2021 के अंदर हुआ था असिस्टेंट प्रोफेसर का। तो इस पेपर को आज हम देखेंगे, बहुत अच्छा पेपर है ये और यूजीसी नेट के लेवल का टक्कर का पेपर है ये। तो इस पेपर को आज हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। पहला ही क्वेश्चन है इसके अंदर, निम्नलिखित विचारों में से कौन स्वतंत्रता को गैर हस्तक्षेप के रूप में परिभाषित करते हुए सार्वजनिक नीति का उद्देश्य सुखी से अधिक लोगों की चिंताजनक पीड़ा को कम करना मानता है? तो आप देख सकते हैं थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है। तो ये बात करी थी कॉल पॉपर ने। कॉल पॉपर आप जानते हैं इन्होंने मुक्त समाज की बात करी है, ओपन सोसाइटी और इट्स एनिमी इन्होंने एक लेख लिखा है। Karl Popper theory of falsification इन्होंने दी है और ये मुक्त समाज के बहुत बड़े थिंकर हैं। इन्होंने मुक्त समाज के ऊपर बहुत काम किया है और स्वतंत्रता को गैर हस्तक्षेप के रूप में इन्होंने परिभाषित किया है। तो इसका सही आंसर है कॉल पॉपर। और ये स्वतंत्रता के लिए जे एस मिल को भी रखा है इन्होंने कि कंफ्यूजन बढ़े स्वतंत्रता के ऊपर। जे एस मिल ने बहुत काम किया है, इसमें इन्होंने self regarding and other regarding करके काम किया है। और ऑन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गवर्नमेंट, स्वतंत्रता के ऊपर इनका काम, सब्जेक्शन ऑफ वुमेन, इसके ऊपर भी बहुत काम किया है इन्होंने। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्रता को कानून की चुप्पी के रूप में परिभाषित करता है या करती है? तो ये जो काम किया है स्वतंत्रता को कानून, स्वतंत्रता को कानूनों की चुप्पी जो बात करी है, ये क्वेश्चन, ये बात करी है थॉमस हॉब्स ने। थॉमस हॉब्स ने स्वतंत्रता को कानूनों की चुप्पी बात करी है। तो इसको आप याद कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ याद करने से ही इसको याद ही किया जा सकता है इसको। निम्नलिखित में से कौन अवसर की समानता को मेंढक दर्शन के रूप में बताता है? तो मेंढक दर्शन को समानता के तौर पर जो बताते हैं वो है R H Tawney. R H Tawney ने मेंढक दर्शन कहा है स्वतंत्रता को, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही है। निम्नांकित में से किसने यह तर्क दिया कि निम्नांकित में से किसने यह तर्क दिया है कि न्याय का हर वो सिद्धांत अधूरा है जो परिवार में असमानताओं को लेकर चुप है? तो परिवार में जो असमानताओं को लेकर चुप है वो सिद्धांत है, तो ये बात करी है सुसैन मोलर ऑकिन, ये बहुत बड़ी फेमिनिस्ट थिंकर है। तो इन्होंने ये बात करी है कि न्याय का हर वो सिद्धांत अधूरा है जो परिवार में असमानताओं को लेकर चुप है, जो पैट्रियार्की के ऊपर कुछ हमला नहीं करता है, वो सारा सिद्धांत अधूरा है। तो इसका first option option Susan Moller Okin सही था। नागरिक समाज के सहचरों को नागरिकता के सिद्धांत के अनुसार सुधारने की जरूरत हो सकती है। नागरिक समाज के सहचरों को नागरिकता के सिद्धांत के अनुसार सुधारने की जरूरत हो सकती है, माइकल वार्जार अपने इस नजरिए को कहता है। तो ये इन्होंने कही है आलोचनात्मक सहचार्यवाद के अंदर, क्रिटिकल एसोसिएशनलिज्म के अंदर इन्होंने ये बात कही है।
जैकोनियन डेमोक्रेसी लोकतंत्र शब्दावली निम्नलिखित में से किस देश से संबंधित है? तो ये जैकोनियन जो ये डेमोक्रेसी है ये यूएसए से संबंधित है। तो ये इसके अंदर बात की गई थी कि जो लोकतंत्र है उसके अंदर ज़्यादा रूल ऑफ लॉ हो, लोगों को छूट दी जाए, मूल मौलिक अधिकार पर ज़्यादा बल दिया जाए, स्वतंत्रता में छूट दी जाए, तो इस अंदर में जैको जैको जैकोसिनियन डेमोक्रेसी बात करता है। निम्नलिखित विचारों में से किसने राजनीतिक निर्णय लेने के लिए लोकतांत्रिक पद्धति को संस्थागत व्यवस्था के रूप में वर्णित किया है, जिसमें व्यक्ति लोगों के वोटों के लिए प्रतिस्पर्धी संघर्ष के माध्यम से निर्णय लेने की शक्ति प्राप्त करते हैं? तो प्रतिभा ये ये बात करी है जोसेफ शुम्पीटर ने। जोसेफ शुम्पीटर जो थिंकर है हमारे, उन्होंने डेमोक्रेसी के ऊपर बहुत काम किया है, तो डेमोक्रेसी से जुड़े हुए थिंकर हैं, मॉडल ऑफ डेमोक्रेसी भी उन्होंने दिया है। तो इसका सही आंसर है जोसेफ शुम्पीटर। निम्नलिखित विचारों में से कौन समाजवादी बहुलवाद की सिफारिश करता है जिससे उसका अर्थ राज्य के लोकतांत्रिकरण से है? तो ये बात कर, ये बात करी है पाउल पाउल नाज ने। इसका सेकंड ऑप्शन सही है, पाउल पाउल नटाज पाउल प्लाउंटाज ने ये बात करी है। निम्नलिखित में से कौन यूरो साम्यवाद का लक्षण नहीं है? तो जो यूरो साम्यवाद का लक्षण नहीं है, यह दलीय व्यवस्था का विरोध विरोध विरोधी है, तो ये बात सही है। यह सर्वहारा वर्ग के अधिनायक तंत्र का विरोधी है, ये बात भी सही है। यह बहुल्य व्यवस्था का की आवश्यकता पर जोर देता है, ये बात भी सही है। यह श्रमिकों के संघ की आवश्यकता का विरोध करता है, तो ये बात गलत है, इसका विरोध नहीं करता है, तो ये इसका लक्षण नहीं है। तो इसका जो फोर्थ ऑप्शन है वो सही है। निम्नलिखित में से किसने विमर्शी लोकतंत्र डेलिब्रेटिव डेमोक्रेसी शब्दावली को गढ़ा है? तो ऐसे क्वेश्चन बहुत आते हैं एग्जाम के अंदर, पूछ लेते हैं किसने कौन सा शब्द लिया है, कौन सा सिद्धांत दिया है। तो ये दिया है जोसेफ बिसेट ने, जोसेफ बेसेंट ने ये दिया है। तो आप देख सकते हैं कितना डिफिकल्ट लेवल का क्वेश्चन है ये, क्योंकि ये एसोसिएट प्रोफेसर का, असिस्टेंट प्रोफेसर का, माफ़ कीजिएगा, तो असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर है, तो ये इसका कुछ लेवल है। तो आइए आगे ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। तो प्रैक्टिस करने से हमें भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, डिफिकल्ट है तो क्या हो गया, अगर हम इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे तो हमें भी ये क्वेश्चन आ जाएंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से the revolt of the masses पुस्तक, तो the revolt of the masses जो बुक लिखी है उसका second option Jose Ortega y Gasset, y Gasset ने ये पुस्तक लिखी है, जोसे ऑर्गेटा वाई गैसेट ने ये पुस्तक लिखी है। निम्नलिखित में से कौन से विद्वान ने जॉन रॉल्स के चिंतन को ग्लैस्टनवादी व स्पेंसरवादी माना? तो ये माना है ब्रायन बेरी ने। ब्रायन बेरी ने उनके जो सिद्धांत हैं उसको प्लेस्टनवादी व स्पेंसरवादी कहा है। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही था।
तेरहवा क्वेश्चन है असर्शन और रीजनिंग से है। सीवी मैकफर्सन ने परमभाविक उदारवाद को स्वामित्व व्यक्तिवाद के रूप में चित्रित किया है। तो ये जानते हैं आप, इन्होंने किया है सीवी मैकफर्सन, ये पॉसेसिव इंडिविजुअलिज्म का इन्होंने आइडिया दिया है। तो ये बात कहीं ना कहीं सत्य है। यह व्यक्ति को अपनी क्षमताओं के मालिक के रूप में मानता है, उसके पास समाज के लिए कुछ भी नहीं है। तो पॉसेसिव इंडिविजुअलिज्म का यही आइडिया है कि व्यक्ति अपना मालिक है और व्यक्ति अपना विकास करता है, समाज उसका विकास नहीं करता है। तो ये पॉसेसिव इंडिविजुअल का इन्होंने आइडिया दिया सीवी मैकफर्सन ने, उसी से रिलेटेड है। तो इसका ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या कर रहा है। निम्नांकित में से किसने यह विचार प्रस्तुत किया कि फ्रांस में शासन प्रणाली की वैधता सुनिश्चित करने हेतु बोनापार्टवाद बर्जुआ के एक हिस्से और सर्वहारा के एक हिस्से के बीच अवसरवादी और लोकलुभावन गठजोड़ था? तो ये बात करी थी कार्ल मार्क्स ने। कार्ल मार्क्स ने ही ये जो फ्रांस के ऊपर जो उस समय शासन चल रहा था उसके ऊपर इन्होंने ये लेख लिखा था। तो इसका सही आंसर है कार्ल मार्क्स। चीन की कम्युनिस्ट पार्टी ने अपनी कौन सी राष्ट्रीय कांग्रेस में यह घोषणा की कि चीन आर्थिक व्यवस्था का उद्देश्य चीनी लक्ष्यों के साथ समाजवादी बाजार व्यवस्था स्थापित करना है? तो ये बात करी थी उन्होंने चौदहवीं अपनी जो उनकी मीटिंग हुई थी राष्ट्रीय, तो उसके अंदर ये बात करी है। तो ऐसे क्वेश्चन को सिर्फ हम हंस के आगे बढ़ सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। निम्नांकित में से किसने थॉमस एक्विनास को स्पष्ट रूप स्पष्ट रूप से दोहराते हुए कहा कि अधिकार और शक्ति भगवान से ली गई है? तो ये उन्होंने कहा था लुइस गैब्रियल डी बोनाल्ड के साथ इन्होंने ये बात कही थी कि जो अधिकार और अधिकार और शक्ति है भगवान से ली गई है। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्नांकित विचारकों में से किसने यह चेतावनी दी कि समाज में सभी प्राकृतिक प्राधिकारियों के शरण की कीमत सरकार को बढ़ता सैन्य वर्चस्व है? तो ये बात करी थी एडमंड बर्क ने। निम्नांकित में से निम्नांकित में से संविधान के उद्देश्य कौन से हैं? तो संविधान के जो उद्देश्य हैं तो देख लेते हैं एक बार। राज्य को मजबूती प्रदान करना, तो ये बात सही है। मूल्यों एवं लक्ष्यों को एकजुट करना, ये बात भी सही है। शासन को वैधता देना, तो ये तीनों बात सही है। तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही है, क्योंकि संविधान का ये कार्य होता है कि वो राज्य को मजबूत करे, लक्ष्य और मूल्यों को एकजुट करे और शासन को वैधता प्रदान करे। उन्नीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, निम्नांकित विचारकों में से किसने यह विचार व्यक्त किया कि यदि राजनीतिज्ञों को अपने निर्णय का उपयोग करने की अनुमति दी जाती है तो वह उस लाभ का उपयोग अपने स्वार्थ के अपने स्वयं के स्वार्थ को आगे बढ़ाने के लिए करेंगे। संविधान के बिना सरकार अधिकार विहीन सत्ता है। तो ये बात किसने कही है? तो ये बात कही थी थॉमस पेन ने। थॉमस पेन का ये मानना था कि राजनीति को अगर निर्णय लेने की अगर ज़्यादा क्षमता दे दी जाती है तो वो अपने स्वार्थ के लिए, अपने लाभ के लिए ही निर्णय करेंगे और अगर संविधान नहीं होगा तो एक अधिकारी विहीन सत्ता का उत्पन्न हो जाएगा।
बीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, अल्बर्ट वैन डाइसी के ब्रिटिश संविधान से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कोई भी व्यक्ति सब कानून से ऊपर नहीं है और यह कानून ही है जो सभी को नियंत्रित करता है। सेकंड है, संसद की संप्रभुता और सामान्य कानून की सर्वोच्चता ब्रिटिश संविधान के दो आधार आधार थे और इन दोनों सिद्धांतों पर आधारित समाज ने राजनीतिक स्वतंत्रता को संरक्षित करना और लोकतंत्र में सामंजस्यपूर्ण कामकाज को सुनिश्चित करना संभव है, संभव कर दिया। तो ये दोनों बात सही है, इन्होंने रूल ऑफ लॉ का आइडिया दिया है डाइसी ने, रूल ऑफ लॉ डाइसी इसके साथ जुड़े हुए हैं, तो इसका जो सही आंसर है ए और दो दोनों सही है। इक्कीसवां क्वेश्चन जो कि संबंधित है, पिनाक एवं स्मिथ के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से संविधानवाद के अनिवार्य तत्व है? तो विच कौन से इसेंशियल फीचर्स हैं कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म यानी संविधानवाद के, इस क्वेश्चन में बताना था। तो आइए देख लेते हैं। तो संविधान अपरिहार्य संस्थाओं का अभिव्यक्ता है, तो ये बात सही है। संविधान राजनीतिक शक्ति का प्रतिबंधक है, तो ये बात भी सही है। संविधान विकास का निर्देशक है, संविधान राजनीतिक शक्ति का संगठन है, तो ये बात भी सही है। तो इसका चारों सही है, तो फोर्थ ऑप्शन इसका सही है। निम्नांकित में से किस विद्वान ने प्रायोजित लोकतंत्र के विचार को प्रस्तुत किया? तो डेलीजेटिव डेमोक्रेसी, डेलीजेटिव डेमोक्रेसी का जो आइडिया दिया है वो गुले गुलेरेमो और डेन डोनेल, सेकंड ऑप्शन इसका सही है। गुलेरेरो और डोनेल ने इसका आइडिया दिया है। जोसेफ, तेईसवां क्वेश्चन है, जोसेफ एलियास शुम्पीटर से संबंधित निम्नांकित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये जोसेफ शुम्पीटर जो है ये आ, इनके बारे में बताना था कि ये किससे क्या है इनका, तो देख लेते हैं। जोसेफ शुम्पीटर राजनीतिक व्यवहार और बाजार व्यवहार के बीच सादृश्यता स्थापित करता है, जहां नेता लोगों के मतों के लिए प्रतिस्पर्धा करते हैं, मत का वही महत्व है जो बाजार में धन का है। तो ये बात करी है इन्होंने। और वह राजनीतिक कार्यकर्ताओं और निष्क्रिय मतदाताओं के बीच विभाजन को मजबूत कुशल सरकार और स्वतंत्रता के लिए महत्वपूर्ण मानते हैं। तो इन्होंने जो राजनीतिक व्यवस्था के अंदर जो कार्य होते हैं, इन्होंने इसके ऊपर बहुत काम किया है शुम्पीटर ने। तो इन्होंने ये बात कही थी राजनीतिक व्यवहार जो है वो बाजार व्यवहार के बीच स्थापित है और नेता लोग जो मतों में प्रतिस्पर्धा करते हैं वो बाजार अपना जो आज आजकल हम जो मॉडल टाइल पर देखते हैं कि नेता लोग वोट वोट को खरीदते हैं, तो उससे इन्होंने इसकी तुलना करी थी। तो ये बात सही थी इनकी। तो ए और आर दोनों सही है इसका, और ए और आर दोनों सही है इसका। ये भी इससे संबंधित था, असर्शन और रीजनिंग से क्वेश्चन संबंधित है। तो आइए इसको देख लेते हैं।
फ्रांसिस फुकुयामा, फ्रांसिस फुकुयामा आप याद रखें, एंड ऑफ हिस्ट्री की इन्होंने बात करी है, end of history and the last man, तो इनका ये लेख था। देख लेते हैं इनका क्या कथन है। फ्रांसिस फुकुयामा के अनुसार अपने प्रतिद्वंद्वियों प्रतिद्वंदियों साम्यवाद व फांसीवाद की तुलना में उदार लोकतंत्र की ताकत स्पष्ट है, क्योंकि इसने आम लोगों की उचित पहचान के लिए एक बेहतर तंत्र दिया है। तो इन्होंने ये बात कही थी, तो ये बात सही है। और सेकंड चीज़ है, लोकतंत्र आज अर्थशास्त्र के लिए उतना ही आवश्यक हो गया है जितना कि राज जितना कि राजनीति के लिए। लोकतंत्र आज लोकतंत्र आज अर्थ अर्थशास्त्र के लिए उतना ही आवश्यक हो गया है जितना कि यह राजनीति के लिए है। और इसका तात्पर्य यह है कि विकास, आर्थिक समानता, नागरिक और राजनीतिक अधिकारों के मुद्दे की गारंटी किसी भी सरकार को देनी होगी। तो ये बात भी सही है, तो दोनों इसका सही था। निम्नलिखित में से किसने स्वेच्छाचारी शासक को परिभाषित करने के लिए स्टेशनरी बैंडिट स्थिर डाकू का सिद्धांत दिया? तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन तो बहुत डिफिकल्ट हैं। तो ये दिया है मनकर आल्सन ने, मनकर ऑल्सन ने ये सिद्धांत दिया है, स्टेशनरी बैंडिट। निम्नलिखित विचारकों में से किसने सत्तावादी शासन को परिभाषित करने के लिए सुल्तानवाद शब्द गढ़ा? तो सुल्तानिज्म किसने ये शब्द गढ़ा है? तो ये शब्द गढ़ा है मैक्स वेबर ने, मैक्स वेबर ने ये शब्द गढ़ा है। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से totalitarian totalitarian and authoritarian regime नामक पुस्तक लेखक या लेखिका कौन है? तो ये जो लेखक हैं जुआन जॉस लीज, जुआन जोस लीज, इन्होंने total totalitarian and authoritarian regime ये पुस्तक लिखी है। और ऑन टोटलिटेरियनिज्म के ऊपर हन्ना आरेंट ने बहुत काम किया है, तो ये भी इनके साथ जुड़ी हुई हैं, लेकिन इनका लेख दूसरा था। निम्नलिखित में से किस किन देशों में एकात्मक शासन व्यवस्था विद्यमान है? तो किस देश में एकात्मक शासन व्यवस्था विद्यमान है वो बताना था। तो स्वीडन के अंदर है, नॉर्वे के अंदर है, फिनलैंड के अंदर है, लेकिन जर्मनी के अंदर एकात्मक व्यवस्था नहीं है। तो इसका जो सही ऑप्शन है ए बी सी, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका सही है। निम्नलिखित में से किसने संघीय व्यवस्था को स्वशासन और साझा नियमों का योग के रूप में परिभाषित किया? तो ये परिभाषित किया है डैनियल एल्जार ने, ये परिभाषित किया है। निम्नलिखित में से कौन सा देश सरकार की संसदीय प्रणाली का उदाहरण नहीं है? तो संसदीय शासन का उदाहरण रूस नहीं है, बाकी ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी और कनाडा तीनों संसदीय प्रकार के शासन की व्यवस्था है। इकतीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने अध्यासात्मक व्यवस्था की आलोचना की और कहा कि दोहरी लोकतांत्रिक वैधता मतदाताओं को भ्रमित करती है और जवाबदेही को रोकती है? तो डुअल डेमोक्रेट डेमोक्रेटिक लेजिटिमेशन यानी दोहरी लोकतांत्रिक जो वैधता है वो मतदाताओं को भ्रमित करती है, ये बात करी थी जुआन लॉज लिज ने, जुआन लॉज लिज ने ये बात करी है। तो थर्ड ऑप्शन का सही है। निम्नलिखित में से किस विचारक ने यह तर्क दिया है कि शक्तियों का पृथक्करण वास्तव में केवल व्यवस्थापिका की सहूलियत है, ना कि ना कि कभी समाप्त होने वाली निरूढ़ी कठोर अर्थ में यह कभी व्यवहारिक नहीं हो सकता?
तो ये कहा है हैरोल्ड जे लास्की ने ये बात कही है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अड़तीसवें राष्ट्रपति जेराल्ड रुडोल्फ फोर्ड किससे संबंधित है? निम्न कथनों पर विचार कीजिए जो जेराल्ड रोल्ड फोर्ड से संबंधित है। तो ऐसे क्वेश्चन डिफिकल्टी है तो देख लेते हैं इसको। तो इसका जो सही आंसर है पहले ऑप्शन का सही है। ये फोर्ड जो थे वो संयुक्त राज्य अमेरिका में अब तक एकमात्र मनोनीत राष्ट्रपति हैं, तो इसका यही कथन सही था, तो पहला इसका ऑप्शन सही है। निम्नांकित में से किस विचारक ने लैटिन अमेरिकी राष्ट्रपतियों के लिए राष्ट्रपति शब्द के साथ निर्वाचित राजा शब्दावली का प्रयोग किया? तो ये किया है सिमोन बोली बोलियावर ने ये किया है प्रयोग। संसदीय प्रणाली में नीति निर्माण को लेकर विपक्ष के अधिक प्रभाव को ए लिजफर्ड द्वारा निर्देशित किया गया। तो ये इन्होंने किया था अनौपचारिक शक्ति पृथक्करण के रूप में इसको परिभाषित किया था। विधायिकाओं से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो विधायिकाओं से संबंधित इस पर विचार करना था। विधायिकाएं बहस के लिए मंच है और और वह जिस विधि विविध दृष्टिकोण को अपनाती है उस पर विचार किया जा सक किया जाता है। तो ये बात सही है क्योंकि ये एक मंच होता है विधायिका, इस पर हम बहस करते हैं या जैसे लेजिस्लेशन होते हैं वो अपना बहस बहस करते हैं। उनके आंतरिक कामकाज को बाहरी कार्यकर्ताओं की निगरानी का विषय माना जाता है। तो ये बात भी सही है, तो इसका ए और दोनों सही है। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, वर्ग निम्नांकित देशों में से किसकी व्यवस्थापिका के ऊपरी सदन में प्रतिनिधित्व का आधार है? तो क्लास क्लास जैसे हमारे यहाँ कास्ट होता है, वैसे क्लास जो है वो किस सदन का ऊपरी सदन का प्रतिनिधित्व का आधार है? तो ये आधार है यूनाइटेड किंगडम के अंदर। यूनाइटेड किंगडम के अंदर जो उच्च सदन है उसके अंदर जो इलीट क्लास के लोग होते हैं या फिर जो अच्छी अच्छी क्लास से रिलेटेड होते हैं वही लोग वहाँ पे प्रतिनिधित्व करते हैं। निम्नांकित में से किस विचारक ने न्यायिक समीक्षा को लोकतांत्रिक सिद्धांत के साथ एकीकृत किया और इसे कम काउंटर मेजोटोरियन डिफॉल्टी कहा? तो ये कहा है अलेक्जेंडर बिकल ने। निम्नांकित विद्वानों में से किसने अपना यह दृष्टिकोण दिया कि संयुक्त राज्य अमेरिका के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की राजनीतिक प्रक्रिया यह सुनिश्चित करती है कि न्यायालय उसी दिशा में कार्य करता है जो गठबंधन राष्ट्रीय सरकार को नियंत्रित करता है? तो यह है रॉबर्ट डहल ने ये बात कही थी। न्यायिक निर्णय निर्माण का अभिवृत्तिक प्रतिमान निम्नांकित में से किस देश से संबंधित है? तो एटीट्यूड मॉडल किस देश से संबंधित है? तो ये संबंधित है संयुक्त राज्य अमेरिका से। एटीट्यूडनियल, एटीट्यूडनियल यानी अभिवृत्ति का प्रतिमान।
निम्नांकित विद्वानों में से किसने ब्रिटिश राजनीतिक दलों के बारे में यह राय दी कि कंजर्वेटिव पार्टी व लेबर पार्टी के अंदर शक्ति का बंटवारा समान है? तो ये बात करी है रॉबर्ट मैकेंजी ने। मॉरिस डुवर्जन ने राजनीतिक दल के लिए निम्नांकित में से किस शब्दावली का प्रयोग किया है? तो मॉरिस डुवर्जन ने पॉलिटिकल पार्टी के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया है वो कम्युनिटी शब्द को इस्तेमाल किया है, समुदाय। निम्नांकित में से किस विद्वान ने अधिकार अधिकतर निम्नांकित में से किस विद्वान ने अधिकतर राजनीतिक दलों को कैच ऑल पार्टी कहा? तो कैच ऑल पार्टी जो कहा है ऑटो क्रिस्टमाइज क्रिस्टमर ने ये बात कही है। निम्नांकित में से the laws of collective action part public goods and theory of groups पुस्तक का लेखक कौन है? The logic of collective action public goods and theory of groups, तो ये जुड़ा हुए हैं मेडकर ऑल्सेन, पहला इसका सही है, मैनकर ऑल्सेन के साथ जुड़े हुए हैं। निम्नांकित में से कौन सा दबाव समूह का लक्षण नहीं है? तो दबाव समूह का जो लक्षण नहीं है वो अनिश्चित स्वहित यानी अनस्पेसिफाइड सेल्फ इंटरेस्ट इसका लक्षण नहीं है। जिन बॉलैंड के अनुसार निम्नांकित में से कौन से संसर्गात्मक दबाव समूह के लक्षण हैं? तो ये लक्षण है उद्देश्य आधारित संबंध और ऐच्छिक संबंध, औपचारिक संबंध, तो तीनों इसके संबंधित हैं। तो aim based relationship, value voluntary voluntaristic relation और फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, तो ये तीनों संबंधित है जिन बॉर्डन के साथ। The nation the national association for the advancement of coloured people हित समूह निम्नांकित में से किस देश की, की का है? तो ये जो समूह है ये संयुक्त राज्य अमेरिका का है। The nation national association for the advancement of coloured people, तो ये ग्रुप जुड़ा हुआ है United United State of state state of America के साथ ये जुड़ा हुआ है। निम्नांकित में से किस अधिनियम का उल्लेख भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे में नहीं है? तो ये जो नहीं है प्रिवी प्रेस प्रिवी काउंसिल अधिका अधिकारिता उत्साधन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास, तो ये इसके अंदर संबंधित नहीं है। 48 निम्नांकित में से किस अधिनियम का उल्लेख भारत के संविधान के तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे में नहीं है? तो ये तीन सौ पंचानवे में नहीं है, जो भारत सरकार का अधिनियम 1919 है, तो ये इसके अंदर संबंधित नहीं है। बाकी ये सारे संबंधित हैं कहीं ना कहीं। निम्नांकित में से किसने बैगनल नरसिंह बी एन राव को भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया? तो ये नियुक्त किया था भारत के गवर्नर जनरल ने। भारत के गवर्नर जनरल ने बी एन राव जी को संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया था। लाभ का पद शब्दावली का उल्लेख भारत के संविधान में मौलिक अधिकारों से संबंधित निम्नांकित में से किस अनुच्छेद में किया गया? तो लाभ का पद ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, तो जो ये किया गया है यह अनुच्छेद अठारह के अंदर ये किया गया है।